Hello dear students. Students, today's subject GK, chapter number 15, plants around us. Students, आज आपको पेड़ पौधों के बारे में थोड़ा बताया जाएगा। बच्चों, आपने अपने आसपास बहुत सारे पौधे देखे हैं, जो कि कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बेल होती हैं, कुछ हल्के तने वाले होते हैं। तो ये विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे आपने आसपास देखे होंगे। आप जब रास्ते में से जाते हैं तब भी बहुत सारे पौधे मिलते हैं। जब गांव में जाते हैं हम तब भी, शहरों में बहुत कम पाए जाते हैं, लेकिन हमारे आसपास काफ़ी पौधे लगे हुए होते हैं। तो देखिए students, we see many kinds of plants around us. हमने मतलब बहुत सारे विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे देखे हैं। सम प्लांट्स are big, में से कुछ कैसे होते हैं, बड़े होते हैं। These are called trees, ये पेड़ बुलाए जाते हैं। जो बच्चों बड़े होते हैं वो पेड़ बुलाए जाते हैं, जो छोटे होते हैं वो पौधे बुलाए जाते हैं। देखिए बड़े ट्रीज़ में सबसे पहले है मैंगो ट्री। मैंगो ट्री सभी बच्चों को जानकारी होगी मैंगो ट्री के बारे में। आम का पौधा पेड़ होता है, बड़ा होता है, उस पर खट्टे आम लगते हैं, फिर वो पक जाते हैं, आपको बहुत पसंद होते हैं जो मार्केट में बिकते हैं। नेक्स्ट है कोकोनट ट्री। ये बहुत लंबा पेड़ होता है और इस पर नारियल लगते हैं। ये बीच के आसपास पाए जाते हैं, नदी के किनारे पाए जाते हैं। नीम ट्री, नीम का ट्री कैसा होता है बच्चों? कड़वे कड़वे पत्ते होते हैं उसके, और उस पर निम्बोली कड़वी लगती हैं, और हमारे जो इसकी लकड़ियां हैं दातुन करने के काम भी आती हैं। बनाना ट्री, बनाना ट्री यानी केले का पेड़। केले का पेड़ बच्चों आपने देखा होगा, जो केले का चरखा लगा लगता है, और जब चरखा तोड़ के लाते हैं तो मार्केट वाले क्या करते हैं, उन्हें पकाते हैं और फिर मार्केट में सेल करते हैं। तो ये बनाना ट्री होता है इस तरीके से। सम प्लांट्स are small, कुछ पौधे छोटे होते हैं। Rose plant, tomato plant, money plant, basil plant. Rose plant पे बच्चों फूल लगते हैं, टमाटो पे टमाटो यानी टमाटर लगते हैं, और मनी प्लांट और बसिल प्लांट जो होते हैं ये सिर्फ पत्तियों के प्लांट्स होते हैं। Turn your page, join the leaves of its tree. देखिए इधर स्टूडेंट्स लीव्स दिखाई दी हैं और इधर ट्रीज दिखाई दिए हैं। आपको इन लीव्स को ट्रीज से मैच करने हैं। देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले ट्री की लीव्स है कोकोनट लीव्स, तो ये कोकोनट की ट्री से आपको इस तरीके से मैच करनी है। नेक्स्ट है बनाना ट्री की लीव्स, ये बनाना ट्री पे आपको इस तरह से मैच करनी है। फोर्थ नंबर पे है नीम की ट्री, नीम ट्री पे मैच करना है। लास्ट है मैंगो ट्री की लीव्स, उसको मैंगो ट्री से आपको इस तरीके से मैच करनी है। आपको पत्तियों की पहचान होगी, लीव्स की पहचान होगी, तभी आप उस ट्री को पहचान पाओगे। ये सभी पेड़ पौधे हमारे वातावरण को शुद्ध बनाते हैं, इसीलिए बच्चों आपको भी पेड़ पौधे घर में लगाने चाहिए। Okay students, thank you.